अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो टू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकोन पर क्लिक करना ना भूले इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेर अवश्य करें कि वो तितली की तरह आई मेरे दिल को बाग कर गई मेरे जितने भी नापाक थे इरादे सारे पाक कर गई और इन पंक्तियों के साथ मैं अगले रशनाकार को आमत्रित करूँगी हसरत अली जी आप आईए, बहुत शानदार गजलकार हैं, अध्यापक हैं हमारे MCD में बहुत शहरत है सर की और बहुत हरदे स्वागत आपका मंच पर यहाँ पर इतने खुबसुरत लोग बेटे हुए हैं उनकी जुल्फों के नाम ये एक शेर है, आप समात कर लें बतो रिखा समात कर लें के जंगल की बहारों पे सरे आम लिखा है जंगल की बहारों पे सरे आम लिखा है फिर मैंने लकीरों से तेरा नाम लिखा है फिर मैंने लकीरों से तेरा नाम लिखा है और बतो रिखास के चेहरे से तेरा जुल्फों को इस तरहा हटाना चेहरे से तेरा जुल्फों को इस तरहा हटाना हसरत न इस अदा को सुभों शाम लिखा है कि बस देखते ही देखते दीदार हो गया और पहली नजर में उनसे हमें प्यार हो गया पहली नजर में उनसे हमें प्यार हो गया और चलने का मैंने उनका ये अंदाज जो देखा बत और रखास मत कर ले कि चलने का मैंने उनका ये अंदाज जो देखा अब तो हमारा जीना ही दुश्वार हो गया अब तो हमारा जीना ही दुश्वार हो गया और मैं प्यार मुहबत करने वाला कभी हूँ और जो बात प्यार मुहबत में होती है वो अच्छी होती है जो निवट जाए कोई भी लाई जगड़ा प्यार मुहबत से अगर बात निवट जाती है अच्छी होती है तेरी तस्वीर बनाने में बड़ी देर लगी तेरी तस्वीर बनाने में बड़ी देर लगी और बिगली तकदीर बनाने में बड़ी देर लगी बिगली तकदीर बनाने में बड़ी देर लगी और तिशनगी देखके मजदूरों की में तूट गया आपने देखा होगा सड़क पर जो लोग पत्थर तोड़ते हैं कभी कभी आपने देखा होगा तो धूप में भूगे प्यासे तो उसी से रिलेटर ये शेर है तिशनगी कहते हैं प्यास को प्यास उन सब की बुझाने में बड़ी देर लगी और इश्क का नाम भी आता था तो डर जाते थे पहले प्रारेश दावने में लोग थोड़ा महबत की परवान चल लें वोड़ टाइम लगता तो उनको और डरते तो प्याया महबत कर चुपाया करते थे क्या इश्क का नाम भी आता था तो डर जाते थे उनको महबूब बनाने में बड़ी देर लेकी और रात भर इसलिए जागी थी परिशाएक माँ एक माँ बच्चे के लिए क्या खा करती है क्या रात भर इसलिए जागी थी परिशाएक माँ रात भर इसलिए जागी थी परिशाएक माँ भूके बच्चों को सुलाने में बड़ी देर लगी रात भर इसलिए जागी थी परिशाएक माँ रात भर इसलिए जागी थी परिशाएक माँ भूके बच्चों को सुलाने में बड़ी देर लगी और पढ़ गई थी मेरी भीगी हुई पलकों पे नजर कभी कभी लोग उदास होते हैं तो हम पूछते हैं आप उदास कैसे हैं तो बताते नहीं हैं कि नहीं मैं ठीक हूँ तो उनके जो चैरे से जलक जाता है तो इसी शेर में आवाज़ किया गया है समात कर लें कि पढ़ गई थी मेरी भीगी हुई पलकों पे नजर इसलिए दर्द छुपाने में बड़ी देर लगी इसलिये दर्द चुपाने में बड़ी बेगी बहुत बहुत शुक्रिया आखअप और आकरे शेल मकता समात कर लें आपकों सामने पीश कर रहा हूं के एक मजलूम को जालिम के रूबरू हसरत जो जालिम होता है कभी-कभी जालिम होता है एक मजलूम को जालिम के रूबरू हस्रत गम की रूदाद सुनाने में बड़ी देर लगी गम की रूदा सुनाने में बड़ी देर लगी बिगडी तकदीर बनाने में बड़ी देर गजल के दो तिन शेयर और आपके साने पेश कर रहा हूं कि पढ़ गई रस्म की जन्जीर मेरे पाओं में अब कभी मैं नहीं जाओंगा तेरे गाओं में पढ़ गई रस्म की जन्जीर मेरे पाओं में अब कभी मैं नहीं जाओंगा तेरे गाओं में और तुझ से मिलने को ख्यालों में नजर जाएगी तेरी तस्वीर मेरे दिल में उतर आएगी और कैसे कह दूं के तुझे प्यार नहीं कर सकता सच तो ये है के मैं इजहार नहीं कर सकता और क्या करूं तू ही बता दर्द छुपाने के सिवा कोई चारा भी नहीं दिल को जलाने के सिवा और लुट गए रंजो अलम में ये मेरे सबर और करार तेरी यादों से ही बाकी है मेरे फन में बहार और तू तमाशा बने ऐसा नहीं होने दूगा मेरी जा मैं तुझे रुसवा नहीं होने दूगा के जान तेरी है जिगर तेरा है तन तेरा है मेरी परचाईया तेरी है बदन तेरा है और एक दो फूल नहीं सारा चमन तेरा है यू जुदा दिल से तेरी याद नहोने दूंगा घर कभी इश्क का बरबाद नहोने दूंगा और मुझको शोहरत भरे बाजार में लाई तू है मेरी आखों में मेरे दिल में समाई तू है ये अलग बात है के दोस्त पराई तू है फिर भी मैं तेरी महबत का भरम रखूंगा दिल में आबाद हमेशा तेरा गम रखूंगा और शहर से जब तेरी बारात चली जाएगी मेरे अर्मानों की सोगात चली जाएगी और मेरे दिल से तो हर एक बात चली जाएगी और तू तमाशा बने ऐसा नहीं होने दूंगा मेरी जा मैं तुझे रुस्वा नहीं होने दूंगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो टू मीडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकोन पर क्लिक करना ना भूले इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेर अवश्य करें